इसमें प्रॉब्लम है हमारे पास जी procedure for determining optimal solution से मुतल्लिक क्वेश्चन पढ़ते हैं। A dealer wishes to purchase a number of fans and sewing machines. Uh, he has only rupees 5660 to invest and has space at most for 20 items. यानी यहाँ तक अगर क्वेश्चन को समझें तो ये बात कर रहा है जी कि एक डीलर है जो कि कुछ फैंस यानी कुछ पंखे और कुछ कपड़े सीने वाली मशीन जो है वो ख़रीदना चाह रहा है। उसके पास टोटल जो पैसे हैं वो पाँच हज़ार सात सौ साठ रुपये हैं, ठीक है। और उसके पास जो स्पेस है यानी टोटल आइटम्स, यानी हर मशीन और हर फैन को वो एक आइटम अगर लिया जाए तो ट्वेंटी आइटम्स रखने की जगह है उसके पास, ठीक है। A fan cost him rupees three sixty and a sewing machine cost him rupees two forty. यानी जो फैन है उसको तीन सौ साठ रुपये का पड़ेगा और दो सौ चालीस रुपये की उसको मशीन पड़ेगी, जबकि उसकी एक्सपेक्टेशन है कि मुझे प्रॉफिट मिलेगा फैन के ऊपर बाईस रुपये, यानी हर फैन के ऊपर बाईस रुपये प्रॉफिट मिलेगा और जो स्विंग मशीन है उसके ऊपर अठारह रुपये प्रॉफिट मिलेगा अगर वो उनको बेचे तो। और हम असूम कर रहे हैं यानी फ़र्ज़ करें कि वो उनको बेचता है तो हमने देखना है कि फिर किस तरह से प्रॉफिट को मैक्सिमाइज किया जा सकता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट किस तरह से वो हासिल कर सकते हैं, यानी कितने फैंस और कितनी मशीन खरीदे कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। क्वेश्चन आपको समझ आ गया। अब हम देखते हैं कि इंफॉर्मेशन हमारे पास जो जो इंफॉर्मेशन है वो क्या है। हम फर्ज कर लेते हैं, हम कहते हैं let x represents fans, x, चले मैं यहाँ पे साइज रिड्यूस कर लूँ, x represents fans, represents fans, यानी x fans को रिप्रेजेंट कर रहा है and y represents, y represents machines, ठीक है, स्विंग मशीन्स कह रहे हैं, सिंपल मशीन्स, ठीक है, y machines को रिप्रेजेंट कर रहा है। अच्छा, अब देखें आ, हमारे पास जो कंडीशन है उसके मुताबिक क्या है कि x plus Y जो है वो 20 से एक्सीड नहीं कर सकता, क्योंकि कैपेसिटी यानी कैपेसिटी जो वहाँ पे आइटम्स रखने की जगह है वो कितनी है, 20, ठीक है, 20 या 20 से कम होगी, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती, इससे एक्सीड नहीं कर सकता। इसका मतलब है फैंस की तादाद और मशीन्स की तादाद 20 से ज़्यादा नहीं हो सकती, ठीक है। इसी तरह से जो दूसरी कंडीशन है वो क्या है कि अगर वो एक फ़ैन ख़रीदता है तो उसको तीन सौ साठ रुपये पड़ते हैं, तो अगर वो एक्स फैन ख़रीदेगा तो कितने पड़ेंगे, तीन सौ साठ एक्स। और इसी तरह अगर वो एक आ, आ, जो है वो मशीन ख़रीदता है तो उसको दो सौ चालीस रुपये पड़ते हैं, तो अगर वो वाई यानी वाई दस बारह तेरह कुछ भी हो सकता है, अगर वाई मशीन ख़रीदता है उसको टोटल कितने पड़ेंगे, दो सौ चालीस ज़रब वाई। अब इसका मतलब है ये जितने भी इन दोनों पे पैसे उसके लगेंगे वो पाँच हज़ार सात सौ साठ यानी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड सिक्सटी से ज़्यादा नहीं हो सकते। फिर तीसरी जो लिमिटेशन है, ये जो कंस्ट्रेंट है, वो क्या है कि नंबर ऑफ मशीन्स ज़ीरो या ज़ीरो से ग्रेटर होंगी। इसी तरह number of, sorry, number of fans, X fan को जाहिर कर रहा है तो फैन जो है वो एक्स ज़ीरो या ज़ीरो से ज़्यादा होंगे और जो मशीन है वो भी ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो या ज़ीरो से ज़्यादा होंगी। तो ये constraints हैं, ये हमें वो लिमिटेशंस या वो कंडीशंस हैं, वो, अ, constraints हैं जिनकी मौजूदगी में रहते हुए हमने प्रॉफिट फंक्शन को मैक्सिमाइज करना है। तो प्रॉफिट फंक्शन क्या है? वो फंक्शन है एक्स का और वाई का, यानी कितनी आप, म, अ, जो है वो मशीन, कितने आप फैन खरीदते हैं और कितनी मशीन खरीदते हैं, और एक फ़ैन के ऊपर कितना प्रॉफिट आ रहा है जी। एक फ़ैन के ऊपर प्रॉफिट आता है, आ, अभी हमने देखा जी बीस रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें, सॉरी ट्वेंटी टू रुपीज़, यानी his expectation is that he can sell a fan at profit of rupees twenty two. तो बाईस रुपये एक, एक अगर फ़ैन पे प्रॉफिट आए तो एक्स पे कितना आएगा, ट्वेंटी टू एक्स, ठीक है। और इसी तरह से टोटल प्रॉफिट की बात की जा रही है तो अगर एक, अ, जो है मशीन के ऊपर अठारह रुपये प्रॉफिट आए तो टोटल मशीन जितनी भी वो, अ, बेचेगा उस पर अठारह वाई प्रॉफिट हो जाएगा। तो टोटल प्रॉफिट जो है वो ये फंक्शन है। अब इन constraints, इन constraints की मौजूदगी में हमने क्या करना है, इस फंक्शन को मैक्सिमाइज करना है। इस फंक्शन को हमने क्या करना है, मैक्सिमाइज, ठीक है। यानी क्या मतलब हुआ कि कितनी मशीन और कितनी जो है वो पंखे खरीदे जाएं, फैन खरीदे जाएं कि हमारे पास जो प्रॉफिट है वो मैक्सिमम होगा, ठीक है। अभी हम देखते हैं, अब देखें इनको हम प्लॉट करेंगे, इनको हम प्लॉट करेंगे, यानी ये जो मैंने यहाँ पे इनइक्वालिटीज लिखी हैं, ठीक है, इनइक्वालिटीज यहाँ पे जो मैंने आपको बता दी हैं, इनको हम क्या करेंगे, इनको हमने प्लॉट करना है। चलें जी देखें, उसके लिए ज़ाहिर है हमें, चूंकि ये जो है ये इनइक्वालिटीज हैं, अब इनइक्वालिटीज का एक लाइन तो ज़ाहिर है Solution सेट नहीं होता, ये ग्राफ एक लाइन नहीं आती बल्कि एक रीजन आता है। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें ये ग्राफ हो मेरे पास, ठीक है, तो इसका कोई भी लाइन है, मैं वैसे ही एक लाइन ड्रॉ करूं तो अगर फ़र्ज़ करें ये वाला रीजन है तो ज़ाहिर है इसकी कोई बाउंड्री लाइन भी तो होगी। अब बाउंड्री लाइन कौन सी होती है, जहाँ पे वो जो, अ, इनइक्वालिटी का जो इक्वल वाला पार्ट है वो जहाँ पे आएगा तो वो दरअसल हमारे पास बाउंड्री लाइन होती है। अब इसकी बाउंड्री लाइन के लिए अब इन दोनों, इन दो इक्वेशन ज़्यादा, इन, इन दो इनइक्वालिटीज की बाउंड्री लाइंस, यानी जिनको हम क्या कहते हैं करस्पॉन्डिंग बाउंड्री लाइंस, ठीक है, इनकी बाउंड्री लाइंस क्या हैं, तो मैं लिखता हूं जी corresponding, corresponding boundary lines, corresponding boundary lines, ठीक है, वो कौन कौन सी हैं। अ, अगर आप देखें तो x plus y is equal to twenty, एक ये है और एक है three sixty x plus two forty y is equal to five seven six zero. ये एल वन है, ठीक है। चलें इसको यूं कर लेते हैं, ये एल लाइन वन है, ये लाइन टू है। चूंकि ये लाइन को जाहिर करेंगी, इक्वेशंस हैं, ठीक है, ये लाइन को जाहिर करेंगी। आप इनको ड्रॉ करने के लिए अगर आप बाकी जो हमने लिमिटेशन यानी Optimal Solution के लिए, चूंकि एक्चुअल जो रियलिटी में Solution होता है वो उसमें क्वांटिटी नेगेटिव नहीं हो सकती, इसलिए उसके भी अगर आप बाउंड्री लाइन ड्रॉ करते हैं तो क्या हो जाएगी, x is greater than zero और y is greater than zero. तो इसको बेशक आप एल फोर थ्री कह लें और इसको एल फोर कह लें। चलें जी, अब हमने इनको ड्रॉ करना है, इनको हमने प्लॉट करना है। तो प्लॉट जब हम इनको करते हैं तो उसके लिए जाहिर है हमें आ, कुछ पॉइंट्स चाहिए होंगे, ऑर्डर पेयर चाहिए होंगे या जो है इंटरसेप्ट चाहिए होंगे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ x और यहाँ पे लिखता हूँ y। इसी तरह से मैं यहाँ पे लिखता हूँ x और यहाँ पे लिखता हूँ y। ये है for L, for L one यानी लाइन वन के लिए है, ये है for L two, for L two. तो क्या हुआ, क्या क्या मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे मैं लिखूंगा, जब देखें इसमें जब x y zero कर दिया जाए तो x कितना होगा, y अगर ज़ीरो कर दिया जाए इस इस इक्वेशन के अंदर, अगर y zero हो जाए तो x कितना हो जाएगा ट्वेंटी, बड़ी सिंपल सी बात है। और जब x zero कर दिया जाए तो y कितना हो जाएगा ट्वेंटी। इसका मतलब है जो पॉइंट A मेरे पास आ गया है वो कितना है ट्वेंटी ज़ीरो, और जब सॉरी मैं दोबारा से लिखता हूँ थोड़ा क्लियर करके, ट्वेंटी और ज़ीरो, और पॉइंट जो B है वो क्या है ज़ीरो और वो है जी ज़ीरो और ट्वेंटी, ठीक है। जबकि दूसरी तरफ आप देखें तो अगर आप इसमें y zero put करते हैं, ठीक है, इसमें यानी सेकंड एल टू में अगर y मैं ज़ीरो पुट करता हूँ तो x मेरे पास कितना आ जाएगा, चलें वाइट कलर ले लेते हैं इसके लिए भी, y अगर मैं ज़ीरो पुट करता हूँ तो x कितना आ जाएगा three sixty is equal to five thousand seven sixty. तो थ्री सिक्सटी को जब आप डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, आप डिवाइड कैलकुलेटर पे करके देख सकते हैं, ठीक है। ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, यहाँ पे हम कैलकुलेटर इस्तेमाल कर लेते हैं, बल्कि कैलकुलेटर को ले भी आते हैं क्योंकि अभी उसको बारी बारी इसमें इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलें जी, आ, हम देखते हैं जी कि हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, three five thousand seven hundred sixty. यहाँ पे कैलकुलेटर जो है मैं दोबारा से इसको इंट्रोड्यूस करता हूँ। चलें जी, हमारे पास कैलकुलेटर कैलकुलेटर आ गया, तो है जी five thousand five thousand seven sixty divided by divided by कितना है, अगर y ज़ीरो पुट किया तो डिवाइडेड बाई थ्री सिक्सटी, तो ये कितना आ गया हमारे पास, ये वाली आती है सिक्सटीन, इसका मतलब है x सिक्सटीन आ गया। और जब x ज़ीरो करेंगे तो y five seven six zero divided by two forty करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो ये पॉइंट्स अगर आप देखें तो सी पॉइंट मेरे पास कितना आ गया, एब्सिसा सिक्सटीन ऑर्डिनेट ज़ीरो, और डी पॉइंट मेरे पास कितना आ गया, एब्सिसा ज़ीरो और ऑर्डिनेट ट्वेंटी फोर। तो ये मेरे पास पॉइंट जो है वो आ चुके हुए हैं, ठीक है। अब इनको मैंने ग्राफ करना, जरा इनके ग्राफ तो डायरेक्टली मालूम किए जा सकते हैं, इनका मसला नहीं है। इनके आ, इनके इन दो लाइंस के ग्राफ ड्रॉ करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से हम इसका जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं कि कितने हमें मशीन्स और कितने फैंस खरीदने के हमारा प्रॉफिट मैक्सिमम हो। अब इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं अगले लेक्चर में और देखते हैं कि हम इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे।